ओम शान्ती आज आपका 149 फे दिंकर इश्रे वर्दान और एस वर्दान में प्यारे परम पिता PARMात्मा न्यारा बनना और परमात्मा का प्यारा कैसे बनना देखा जाए तो अगर हम योगी बनते हैं तो हमारा सारा फोकस परमात्मा पिता के उपर रहता है जिसके कारण हमारी जो मन की तार है आत्मा की जो तार है सुक्षम संकल्पों की तार परमात्मा के साथ में जुड़ी रहती है परमधाम में लेकिन वो चीज सता क्लिए रहे, उसके लिए परमात्मा कुछ युक्तियां बताते हैं तो इसके लिए बाद बाद आज हमें न्यारापन कैसे हो वो भी सिर्फ बाहरी दिखावे बाला नहीं, लेकिन अंदर से हो तो देखें, आज बाबा कहते हैं इस न्यारेपन की बारे में बाबा कहते हैं न्यारे और प्यारेपन की योगिता द्वारा लगाव मुक्त बनने वाले सहज योगी भव लगाव होना भी परमात्मा कहते हैं दुख का कारण है और जितना लगाव उतने दुखी तो आज इसको वर्चस्तार में हम समझेंगे सहज योगी जीवन, इजी योगी, मिला इजी परमात्मा को याद कौन कर पाती है आत्मा उसके कुछ कंडिशन हैं, आज एक कंडिशन को हम पैचानेंगे का अनभफ करने के लिए ग्यान सहित नियारे बनो ग्यान तो मिल गया हमें, परमात्मा न ग्यान सारा दे दिया कभी कभी क्या होता है कि हमें ग्यान मिल जाता है तो हम और जो साती संबंदी होते हैं उनके हम पीछे पढ़ जाते हैं कि उनको भी ग्यान मिले वो भी आगे बढ़ें इस जीवन में लेकिन उसमें भी परमात्मा कहते हैं नियारापन क्योंकि हर एक आत्मा का अपना-पना समय, अपना-पना टाइम है, इस ग्यान को समझना, परमात्मा को पहचानना, बाबा तो इतना भी कहते हैं कि भगवान को पहचानना मासी का घर नहीं है, बहुती लखी आत्मा होती हैं, जो कि परमात्मा पिता को पहचान जाती है, जोने तुनियों, लेकिन कहीं जन्मों तक तपस्या करीए, बहुत जन्मों की तपस्या, से एक जन्म के नहीं इस जन्म में दानपुर्ण ने किया तो हमदे आंपर पर मात्म मिलजाएंगे ऐसे नहीं होता तो Bapak केते हैं, की नियारा होकर की पर मात्म का पैरा होना ये भी एक बहुत ही important तरीका है जिसे कि हम परमात्मा से सदा लगे रहें योग में या याद में फिर बापा कहते हैं सिर्फ बाहर से नियारे नहीं बनना लेकिन मन का लगावना हो कुछ होते हैं जो कि हम बाहर से नियारे बात नहीं करेंगे आज आज हम बिल्कुल मौनवरत में रहेंगे आज बिल्कुल no contact फोन नहीं उठाना फोन नहीं करना परमात्मा कहते हैं आपको दूर नहीं होना है किसी से आपको दूरी बनाएं नहीं रखना है आपको योग-जुक्त हो करके गुणों को इस्तमाल करके इस शक्ति को इस्तमाल करके आत्मा से निहरा रहना है किसी के लगाव में आना, किसी पर बहुत डिपेंडेंट होना कोई अच्छी अच्छी मीटी मीटी बाते बोलता है कोई आपको बहुत हसाता है तो उससे भी आप क्या होता लगाव हो जाता है कोई बहुत प्यारी बाते बोलता है उससे आपको लगावाता है कोई आपको बहुत एप्रिशेट करता है उस चीज से भी लगावाता है और वो फिर ना करे वो आपको ध्यान न दे वो आपके साथ में हसी मजाख न करे आपको वो हासा है न तो उस समय आप रोने वाले बन जाते हो वो रोला देते हैं फिर आपको वो नहीं रोलाते हैं लेकिन आप रो देते हैं क्योंकि आपका लगाव आपको रोला देता है आप उन पर डिपेंडेंट हो गए अपनी खुशी के लिए, शक्ती के लिए, शान्ती के लिए, हर चीज के लिए तो परमात्मा कहते हैं, जैसे कि किसी को छोटे बच्चों से लगाव हो जाता है छोटे बच्चों कुछ हुआ तो हाय तौपा माचाना शुरू करते है परमात्मा कहते है नियारा हो करके हर एक के पार्ट को देखना है इसका मलत यह नहीं कि उनकी मदद नहीं करनी लेकिन नियारा हो जाना है हाय तौबा नहीं करना है हाय तौबा करी तो परमात्मा भी भूले और नेड़ने लेनी की शक्ती भी खतम और गलत आपने निर्णे लिया और उसके बाद में आपको खुदी पच्टावा होगा तो बाबा कहते हैं क्यों न तुम मेरे साथ में जुड़े रहो लगाव मुक्त रहो किसी पर डिपेंडेंट ना रहो और आगे बढ़ते चलो अगर डिपेंडेंटेंशी होगी तो कौन याद आएगा वेक्ति याद आएगा कि बाबा याद आएगा कि परमात्मा याद आएगा तो ये भी बहुत यची युगती है पर बाबा कहते हैं मन का लगावना हो हम तन से तो दूर होगे कि मन से घड़ी-घड़ी याद करें अरे वो होते तो ऐसा होता वो उनको पता ही कैसे करना है उनके पास में सब कुछ ग्यान है वो ही सब ठीक कर सकते हैं परमात कहते हैं फिर आप कब आगे पढ़ोगे आप कब आगे बढ़ करके अपने अंदर अंदर वो संसकार पैदा करोगे क्योंकि राजा को प्रजा चलाने के प्रे सारी राजधानी चलाना आना राजा को तो यह भी भी पता ना च denser कि चपल कैसे बनती है जूते कैसे बनते है यह भी अगर पता होना राजा को तो एक दिन ऐसी नोमत ना चाहिए ये राजा को खोदी बनाना शुरू करना पड़ते है वो सब कुछ तो परमात्मा कहते हैं कि एक राजा जो होता है उसको हर चीज का ग्यान होता है तो आपको क्या चीज किसी पर डिपेंडेंसी है इस कारण से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं चेक करिएगा कि वो ही लगाव आपको आगे बढ़ने नहीं दे रहा है चाहिए वो कोई भी फिल्ड हो चाहिए spiritual फिल्ड हो चाहिए दुनिया भी फिल्ड हो पिर बाबा कहते हैं जितना जो नियारा बनता उतना प्यारा अवश्य बन जाता है कि इसका प्यारा परमात्म का क्या कि वो कोई पाप कर नहीं करता वो लड़ाई जखड़े नहीं करता तू तू मैं में नहीं करता खीचा तानी नहीं होती किसी संबंद में, relationship में, या किसी नौकरी में, या किसी business में तो हम किसी पर भी किसी से भी लगाव में ना भसें किसी भी चीज का और क्या लगाव होता है हमें? हमें लगाव होता है अपनी ही उपलब्धियों से लगाव होता है जब उस चीज से लगा होता है तो हमें आंकारा था उस चीज का और कोई भी उस चीज के बारे में कुछ बोले तो हमें ठेंस पहुचती है वो भी फिर आपको नियारा और परमात्मका पैरा तो छोड़ी आप किसी के भी प्यारी निए बन पाते हैं तो अपने जो सुझाव हैं, अपने जो आइडियाज हैं, अपने जो qualifications, capability है, experience है, उसमें भी number चित होना, उसको भी एक लगा मुक्त विक्ति की निशानी कहते हैं, फिर आप कहते हैं, नियारी अवस्था प्यारी लगती है, तो आप चीजों से निया रहा हो, लोगों से सर्फ नहीं, आप dependency से नियारा हो, और अपने ही, हम बहुत सारी चीजे हैं, जो अपनी past के हमने उपलबदियां के साथ में हम जब attach हो आते हैं, तो हम कुछ निया नहीं कर पाते हैं, वो भी लगाव हो जाता है, मैं सिर्फ इसी चीज में अच्छा हूँ, या अच्छी हूँ, मैं बस इसी चीज में अच्छा कर सकता हूँ, कर सकती हैं, मैं को और चीजों में घबराट होती है, ये भी परमात्मा कहता है, ये भी लगाव है, उन चीजों को भी छोड़ो, कुछ नई चीज को अपनाने के लिए, आपको मोल्ड करना ज़रूरी है, और मोल्ड करने के लिए नियारा होना मतलब अपनी उपलबधियों, अपने एक्सपीरियंस से भी नियारा हो जाना, कोई नई चीज़ ट्राइक करने के लिए फिर परमात्मा कहते हैं, जो बाहर के लगाव से नियारे नहीं, वह प्यारे बनने के बजाए परिशान होते हैं इसलिए सहज योगी अर्थात नियारे और प्यारे पन की योगता वाले, जो बाहर के लगाव से नियारे नहीं, बाहर के लगाव में क्या क्यादा था आपका, आप बाहरी रूप से किसी विक्ती पर डिपेंडेंट हैं आप, कि आपकी जो आसपस चीज़ें हैं, उस पर हो गया, जिसमें आप विचलित हो जाते हैं, तो परमात्मा कहते हैं कि हर चीज को नियारा हो करके देखो, परमात्मा के क्यान के अनुसार देखो, ड्रामा, nothing new, कोई नहीं बात नहीं है, 5000 वर्ष पहले भी इस सारी चीज़ें होई थी, अगर आप क्यान समझते हैं तो, और फिर तब हमारे मन में हर एक के प्रती शुब भावन शुब कमना रहे नहीं, तो हमारे मुख से हमेशा कुछ न कुछ गलत निकलता रहेगा, उससे हमारी अवस्ता बिगड़ीगी और परमात्मा के साथ में योग नहीं लाएगा, मुख से अगर किसी के प्रती अब शब नि को आवे मेरा, कोई मेरी बात नहीं मानता, अभी के अभी मेरी बात मानने चाहिए, ये भी एक लगाव है, तो इससे भी मुक्त करें अपने आपको, ये आदतों को बदलें, तब आप प्यारे बन पाएंगे परमात्मा के, तो आज का ये वर्दान, बहुत ही मैत्वपुन जिसमें की, हम अपने ही आपको भारी बनाते हैं, और कैसे हम न्यारे हो जाएं, तो हम हलके हो जाएं, और परमात्मा से तो हलका मन ही जूड़ सकता है, ये परमात्मा का मन सदा ही हलका रहता है, तो मैच करना है ना अपना संसकार परमात्मा से जुनने के लिए, उनको अप परमात्मा हलके वाले मन वाले तो आप भी हलके मन वाले बन चाहिए तो आज के ये शुरी वर्दान बहुत ही आपको तंदृस्त बनाने होला मन से और तन से आप शक्तिशाली बनेंगे और चुटी चुटी बातों में आप विच्छ रितनी होंगे लगाव मुक्त रहेंगे ओम शैंती